बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Fiaz Ansari और आप देख रहे हैं Fiaz Ansari food secrets. आपकी बहुत डिमांड थी कि weight loss को लेके कोई ऐसी रेमेडी दें जो दुनिया में सबसे आसान हो और काम ऐसे करे कि लोया तोड़ हो, मतलब कोई शक ना हो, कुछ भी नहीं आपको करना। इतनी आसान रेमेडी लेके आया हूं कि आप हैरान रह जाएंगे और इसके रिजल्ट्स ऐसे होंगे कि no doubt at all, hundred percent ये रेमेडी काम करेगी और इंशाअल्लाह जब आप इसको यूज़ करेंगे आपका दिल खुश हो जाएगा और आप इस रेमेडी को बाकी अपने दोस्तों तक भी लेके जाएंगे कि ये ज़रूर यूज़ करें। आपने क्या करना है, जस्ट आपने सात जवे लहसुन के लेने हैं, हर किचन में मौजूद होते हैं, कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं, उनके छिलके उतार लेने हैं। अब आपने एक लेना है खूबसूरत सा पैन और इसके अंदर लो फ्लेम के ऊपर आपने इनको भून लेना है जब तक कि इनके ऊपर रेड से खूबसूरत से साइंस नहीं आ जाते। ये जो लहसुन होता है, मैं आपको बता दूं, weight loss करने में ये सबसे आगे है और साथ ही साथ ये आपके बॉडी के अंदर बहुत से जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं उनको ख़त्म करता है, आपकी जो belly fat है उसको कम करता है, कैलोरीज को बर्न करता है, ब्लड को साफ़ करता है, आपका जो ब्लड प्रेशर होता है उसको रेगुलेट करता है, साथ ही साथ आपकी ब्रेन हेल्थ को सही करता है। तो ये बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा है आपके वेट को कम करने का। साथ हम एक और तड़का लगाएंगे यहाँ पे ज़ीरे का। ज़ीरा सुबहान अल्लाह आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट करेगा, जिससे आप अगर कुछ खा भी लेंगे ऐसा वैसा मोटा होने वाला तो उसकी आपकी एनर्जी बनेगी, ना कि आपकी चर्बी। ठीक हो गया। इसका आपने पाउडर बना लेना है और इसको आपने साथ कैसे यूज़ करना है, बेस्ट तरीका बताऊंगा जिससे इन दोनों चीज़ों का असर दस, बीस, तीस गुना बढ़ जाएगा। और ये ऐसा होगा भी नहीं, ये जस्ट बातें नहीं है, ऐसा होगा भी। आपने क्या करना है, एक गिलास लेना है और इसको आपने नीम गर्म कर लेना है। नीम गर्म जब आप इसको करेंगे तो ये जितनी चीज़ें जो आपके स्टमक में जाएंगी इनका असर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और weight loss की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। अब इस नीम गर्म पानी में आपने इस ज़ीरे को ऐड कर देना है, ये आपका मेटाबॉलिज्म को बूस्ट कर देगा। और साथ इस लहसुन के एक जवे को एक दिन आपने खाना है और इसको सुबह खा लें, दोपहर को खा लें, शाम को खा लें, कोई टेंशन नहीं, पर दिन में एक दफ़ा ज़रूर खाना है। हाफ चम्मच हम इसमें पानी में ऐड करेंगे और आपने इस जवे को पकड़ के खा लेना है और इस पानी को पी लेना। आप मुझे बताएं इस रेसिपी में, इस रेमेडी में क्या मुश्किल है? कुछ भी नहीं है, नो साइड इफ़ेक्ट्स, सभी आपको फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। आपने इस रेमेडी को कम से कम सात दिन तो ज़रूर यूज़ करना है। इंशाल्लाह सात से दस किलो आपका वेट ज़रूर कम होगा। और इसके साथ साथ थोड़ी सी एहतियातें हैं जिसमें आपने ऑयल कम खाना है, पराठे कम खाने हैं, बेकरी प्रोडक्ट्स कम खानी है और कोशिश करनी है कि हल्की फुल्की वॉक भी ऐड कर दें। दुआ में याद रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दीजिए इजाज़त अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।